दोस्तों अगर आप सहारा का पैसा वापस लेने के लिए रिफंड फाइल करना चाहते हैं, अपना क्लेम करना चाहते हैं रिफंड पॉर्टल के थुरू तो आज का ये वीडियो बस आप लोगों के लिए होने बाला है आज किस वीडियो में मैंने डीटेल से ये कवर किया है दोस्तों, step by step मैंने बताया है कि सहारा का जो रिफंड पॉर्टल लॉंच हुआ है उसमें हम अपना क्लेम फाइल कैसे करेंगे कैसे अपने पैसे को क्लेम करेंगे ताकि वो पैसा मुझे वापस मिल जाए क्या प्रोसेस है step by step मैंने बताया है दोस्तों इसलिए वीडियो बहुत ज़्यादा informative है आप लोगों के लिए वीडियो को बिना skip किये लाग तक जरूर देखिएगा तो चलिए apply करने का तरीका जान लेते हैं मुबाइल से सहरा के लिए refund apply करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपसे भी लोगों को CRCS का यह जो पोटल नया अपने आ गया है कैंद्रिय पंजियक सहरा refund पोटल इस पे आना होगा लिंक आपके सामने यह रहा इसका direct link मैं आपको description पे provide करा देता हूँ महाँ से आप इस वाले link पे आ जाएंगे ठीक है यहाँ प्याने के बाद दोस्तों सबसे पहले देख सकते हैं कैंद्रिय पंजियक सहरा refund पोटल का यह है ठीक है कौन-कौन सा यहाँ पे पोटल अगर आपने इन 400 साइटीज में पैसा लगाया था तभी आपको अभी apply करना है otherwise आपको अभी apply नहीं करना है सबसे पहला इस टेप में आप सभी लोगों को जमा करता पंजीकरन पे click करना है और आप सभी लोगों को कुछ SI इंटरफेस देखने को मिलेगा यहां पे अपना अधार कर्ण करना है ध्यान से यहां पे लिखा गया है तो अंतिम चार अंख देना है यानि कि लास्ट का 4 डेजिट की देना है उसके नीचे mobile नमर दे दीजिजएगा जो अधार से लिंक है तभी आपको इक OTP प्राप्ट होगा OTP प्राप्त करें पर click करना है इक OTP आपको मिलेगा दोस्तों वो OTP अंटर करके यहाँ पर OTP सत्यापित करें पर click करना है उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों को total 6 यहाँ पर steps में यह आपका form apply हो जाएगा पहला इस चप में आप से बी लोगों को यहां पर जमाकरता की सह मती देना यानि कि consent देना है नीचे आएंगे दोस्तों यहां पे नियम और सल्टेंपे clients and click कर दिजिएगा Otp आने के बाद Utp यहां पर क्लिक कर दीजिएगा ठीक है, OTP जाने के बाद आपको बता दिया जाएगा कि OTP भीजा गिया है, OTP यहां पर दे दिजेगा, सत्यापित करेंपर की लिख कीजेगा, उसके पाद वीबरन आधार से प्राप्त किया गिया है, यानि कि जो भी आपका आधार डिटेल में है था, वो डिटेल यहां पर कीजेगे, आपका पूरा नाम क्या है, आपका जन्म डेट का है, पिता पती का नाम आधार सीडेट बैंक को सा है, ध्यान दिजिएगा दोस्तें, और आप सब लोगों को next पर क्लिक कर दिना है तुक है उसके बाद यहां पर दोस्तों देख सकते हैं व्यक्तिगत जो विवरन है वह सफलता यहां पूर्वक वह सेव ठोग जिया है तिक है उसके बाद नीचे देख सकते हैं दोस्तों अगला का जो ऑक्षन है यहां पर उसको यहांपे click कर दिना है जैसे आप अगला पे click करेंगे दोस्तों तो third step में आप आ चुके हैं ठीक है थडी step में दावा विवरन यान कि आपके पास जो certificate है न स्कृन पर देख सकते हैं दोस्तों यह होता है सहरा का certificate तरह तरह के certificate आते हैं अलगभलग society का थोड़ा अलग होता है कि मेरा society कौन सा है यह कहां पर लिखा होता है तो मैं देख सकने दोस्तों मैं आपसे भी लिखा देता हूँ यह जो उपर में लिखा हुआ है ने रेडमार्क में यही आपका society का नाम है दोस्तों हमारा पास्बुक नंबर या पर प्रमान पत्र जो certificate नंबर होता है दोस्तों तो दोनों में से जो वहां पर अबलेबल है आपके certificate में वो दे दीजेगा दोस्तों यह डिटेल थोड़ा सा यहां पर खोजना पड़ता है जिसमें की बहुत सारे लोगों को problem face करना पड़ता है तो इसक कुछ फिल करने के बाद दोस्तों आप सभी लोगों को निचे आना है निचे आने के बाद आप सभी लोगों को यहां पर खाता खोलने की तिथी देना है यानि कि किस दिन आपने account open कराया था यह date भी certificate में वहां पर mention होता है देख लीजेगा ठिक है न मैंने उस video में बताया आई बटन पर link है description पर उसका link है उसके नीचे दोस्तों यहाँ पर जमा योगदान रासी यहाँ पे धियान दीजेगा दोस्तों की यहाँ पर maturity amount नहीं बांग रहा है ठिक है कि कितना आपको मिलेगा यहाँ पर आपको मांगा जा रहा है कि आपका जमा कितना है आपने deposit कितन जितना आपने जमां किया है जैसे आपको… तो उतना ही देना है जो certificate में लिखा हुगा है कि कितना आपने यहां पर जमां किया है और मैयतरौटी कितना मिलेगा वह सब आप को आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा ठीक है और चूज फाइल पे किलिक करके दो तो जो certificate का डिटेल यहाँ पर में लोगों ने दिया है ना स्क्रीन पे देख सकते हैं इस टैप का एक photo ले लिजेगा simple ठीक है photo ले लिजेगा उसको ठीक है उसका size दोस्तों 200 kb से कम होना चाहिए photo लेने के बाद उसको थोड़ा सा size कम कर लिजेगा online बहुत सरे टूल होते हैं search कर लिजेगा google पे कि size reduce कैसे करें photo का तो वहाँ पे आ जाएगा जो भी photo आपने लिया है 200 kb से कम पहले कर लिजेगा और उसी को select कर लिजेगा दाएं side में वह certificate आपका show हो जाएगा ठीक है ना दाएं side में वह properly दिख जाएगा कि हाँ जो detail मैंने प्लिक किया है उसके बाद right side में मिला लिजेगा कि हम वही detail यहाँ पे show हो रहा है उसके बाद दोस्तों जब आपका यह सारा कुछ हो जाएगा ना उसके बाद आप सभी लोगों को जब आपने फाइल चूज कर लिया तो नीचे यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं इंक पर यहां ने बिलार कर दियायों यहां पे एक लिखा आगा और अगरी चीप किसी के तंट किंप आपे लगा करना ध्यान झीजिए गा यहां जितना भी पैसा अपने लगाए थीचाँ लिए कि यह तो यहां पर हो गया, दूसरा कैसे करेंगे, दूसरा इसके उपर आएंगे, दूसरा फिर से आप सभी लोगों को यही option दिये जाएगा, कि सबसे पहले फिर से नया, आपको अपना society चुनना है, और उसका details फिल करना है, खाता संख्या, रिसीर संख्या, membership number, उसके बाद में select कर लिजेगा, ठीक है, और उसके बाद आप सभी लोगों को आजाना है, अगला पे click कर देना है, और आपको आजाना है, next step में, ठीक है, जितना दावा होगा, एक बार में यहां पर दे दीजेगा, कोई डिकत है, तो नीचे comment कर दीजेगा, उसके बाद दोस्तों, यहा इसके बाद नहीं कर पाएंगे, मतलब final करने के बाद नहीं कर पाएंगे, तो दोस्तों, यहां पर देख सकते हैं, नीचे आपको देखने को मिल जागा, दावा अनुरोध जेनरेट कर रहे हैं, एक PDF का form आपको यहां पर मिल जाएगा, PDF का form मिल लिने के बाद, आपको यहा पोटोवगरा चिप काने के लिए कि लिए कहा जाएगा, फोटोचिप काने के बाद, फोटो में cross sign काने के लिए कहा जाता है, यह form डंلोट हो जाएगा, और आपस तरहाइगा, प्लेस लिखक्देना है, और मोबाइल नमर लिख देना है, बस यही कुछ चीज आप लोगो इसका एक फोटो लेना होगा, फोटो लेने के बाद इसका PDF में convert करना होगा, दौनों पेज को कैसे किया जाता है, मैंने एक वीडियो में बताया है, वो भी जाके देख लिजेगा, इतना करने के बाद दोस्तों इसमें एक दो दिन का time लग सकता है, घबराने वाली बात नहीं जो भी problem है, उसको solve कर लिजेगा, अच्छे से form फिल कर लिजेगा, उसके next day या फिर एक दो दिन बाद भी अगर आप यहां पे आएंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, एक दो दिन बाद भी यहां पे upload कर सकते हैं, इसके बाद दोस्तों, जब आपका यह form सही-सही फिल हो जा इस page में आने के बाद दोस्तों, यहां पे बोला जारा आप लोगों को, डारेक आप का चौथा step ही खुलेगा दोस्तों, जहां पे आपने रुका था, जहां पे आपको रुका गिया था, चौथे step में, इसी step में डारेक आप का login हो जाएगा, यानि कि इतना काम आपने पहल करना होगा, चूज फाइल यहां पे दावा आवेदन पर पत्र यही है, दोस्तों, दावा आवेदन पत्र, claim application form ठीक है, इसको हम लोग चूज फाइल पे क्लिक करेंगे, और वो PDF यहां पे अपलोड कर लेंगे, PDF जो मैंने यहां पे जनरेट किया था, और अगर यह एमाउं यहां पे अपलोड किया है, उसके नीचे आएंगे दोस्तों, यहां पे देख सकते हैं, आप सभी लोग उनको पिछला और अगला का option दिया जाता है, ठीक है, अपलोड हो जाएगा, तो यहां पे अगला का बटन ओपन हो जागा, अगला पे जैसे ही किलिक करेंगे, दोस्त अभी अभी आपने successfully अपना form apply कर लिया है, यह जो reference number दिया है, यह save करके रख लिजेगा, एक screenshot लेके रख लिजेगा, future में काम आएगा, किनी किनी लोगों को यहां पे नहीं मिल रहा है दोस्तों, यह तो घबराने वाली बात नहीं है, SMS के दरो मिल जाएगा, ठीक है, साथ म अराम से form apply किजेगा, कोई दिक्कत हो तो नीचे comment किजेगा, और घबराईएगा नहीं, तो ही आप लोगों को सही सही आपको सहरा का पसा फंसा हुआ जो है पैसा वो आपको वापस मिलेगा, तो दोस्तों आप लोगों को पता चलिया होगा कि सहरा इंडिया refund portal में हम लोगो बहुत सारे मैंने आप लोगों को important videos अगर आपको जानकारी चाहिए कि सहरा का पैसा कितना मिलेगा, किन-किन लोगों को मिलेगा, कौन-कौन सा document लगेगा, account number कहा मिलेगा, date of maturity कहा मिलेगा, date of account opening कहा मिलेगा, receipt number कहा मिलेगा, सता-सता संख्या कहा मिलेगा, यह सब-सब वडियो में इतना दुखा मिलते अगले वडियो में, thank you